जो वो कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। उसके बाद अपना जो इसके ऊपर रैप वगैरह लगाना है वो आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे डालेंगे प्रोडक्ट और नीचे अपना सिक्के इस टाइप में आ जाए। एक पैटी हम लेते हैं और इसको डीप फ्राई कर लेंगे। तो क्या होगा, जैसे ये देखो ये हमारा निकल के आ चुका, ये देखो ये बन का कलर रहने वाला। और यहाँ पे ये हीटर लगा हुआ है, एक हीटर का बटन है आपका, जो आपका रखने के बाद थोड़ी देर वार्म रहे हर चीज़, जैसे फ्राइज आप फ्राई कर रहे हो तो वो बेसिकली इसके लिए। और ये लाइटिंग दे रखी है ताकि आपका प्रोडक्ट आपको क्लीन दिख सके। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विनीत, तो स्वागत है आप सभी का Akreeti Industries के यूट्यूब चैनल पे। तो आज मैं आपके साथ लेके आया हूँ एक Small Burger Setup. अगर आप एक Burger Business स्टार्ट करना चाहते हैं और चाहते हैं कि कौन से इक्विपमेंट आप देख मतलब लगते हैं उसके अंदर, अगर आप एक मैकडोनल्ड स्टाइल या एक स्मॉल मतलब जिसके अंदर आपका बर्गर किंग हो गया, बर्गर क्लब, उसको बीट करना चाहते हैं, एक अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट अपने कस्टमर को, क्लाइंट को देना चाहते हैं विद स्पीड, तो ये इक्विपमेंट आपको रिक्वायर होंगे। जानेंगे इस वीडियो के अंदर, देखेंगे कैसे इन इक्विपमेंट को यूज़ करते हैं और एक पूरी मेक लाइन की तरह हम यूज़ करके दिखाएंगे कैसे हम एक अपना प्रोडक्ट पूरा full end to end ready करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, let's start the video, let's go. तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि मशीनों का नाम क्या है, ये मशीन कहाँ कहाँ यूज़ होती है। तो सबसे पहले आप देखेंगे ये बेसिकली बन टोस्टर है। इसको जो बन को हमारा सेका जाता है, आपने देखा होगा मैकडोनल्ड्स वगैरह में, वो सीधा आपसे डालते हैं, यहाँ पे डालेंगे प्रोडक्ट और नीचे अपना सिक्के इस टाइप में आ जाएगा। तो मैं आपको करके भी दिखाऊंगा कैसे हम लोग इसके अंदर करेंगे। बेसिकली हम इसको पास थ्रू बन टोस्टर कहते हैं, इसका जो फुल नेम कहते हैं। और <clears throat> इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि कैसे इसको हम यूज़ कर सकते हैं। सेकेंड हमारी आइटम आती है फ्रायर, जिसके अंदर हम लोग पैटीज़ वगैरह और फ्रेंच फ्राइज़ वगैरह फ्राई करते हैं। ये बेसिकली इंडक्शन वाला फ्रायर रहने वाला है। बेसिक फ़ायदा क्या होता है इसके अंदर, आपकी इलेक्ट्रिसिटी जो है वो कम कंज्यूम होती है और सेकेंडरी मेन बेनिफिट होता है जो प्रोडक्ट है वो इक्विवेलेंट ही निकलता है, क्योंकि इसके अंदर टेम्परेचर रेंज जो है वो काफ़ी एग्जैक्ट रहती है, मतलब काफ़ी जल्दी डिप नहीं होता इसके अंदर टेम्परेचर जो है। थर्डली यहाँ पे आपके जैसे आपने फ्रेंच फ्राइज बनाए या पैटी बनाए, उसके लिए बेसिकली वार्मर है और अगर कोई ऑयल वगैरह जो एक्स्ट्रा आपका निकल रहा है वो यहाँ पे डिप हो जाएगा और ऑयल जो है नीचे कलेक्ट हो जाएगा। और इसके आप फोल्ड के थ्रू निकाल भी सकते हैं, इसको डिप के थ्रू यहाँ से आप ऑयल को निकाल के फिर आप आगे यूज़ कर सकते हैं इसको सेकेंडरी। और यहाँ पे हमारे ये पैंस लगे हुए हैं। बेसिकली अभी जो मैंने लगाया हुआ है ये नॉर्मल सेटअप लगा हुआ है, इसके अंदर हमने रेफ्रिजरेटेड नहीं नॉर्मल पैंस अपने रखे हुए हैं जो विदाउट कोल्ड है, प्लेन है अपने। इसके अंदर हमने इंग्रेडिएंट्स रखे हुए हैं, जैसे आपका कैबेज हो गया, आपका अनियन हो गया, आपका टमाटो हो गया और ऐसे हमारी पैटी होगी बर्गर के लिए। तो आज मैं आपको पूरा एक डेमो करके दिखाता हूँ कि कैसे हम लोग एक पूरा end to end product ready करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे अपने लिए स्पीड एडजस्ट कर लेनी है, जो हमें हीट का टेम्परेचर चाहिए होगा। यहाँ पे हमारे पास वन से लेके सेवन तक हमारे पास एडजस्टमेंट है, हम एक से लेके सात तक उसको स्पीड को, जो हीट को है वो एडजस्ट कर सकते हैं। सेकेंडरी फिर हम अपनी बन के हिसाब से अपनी स्पीड भी एडजस्ट कर सकते हैं। अगर हमारा थोड़ा बन जो है वो ज़्यादा टाइम लेता है उसको सीखने में तो हम लोग उसको स्पीड को कम कर देंगे, और अगर हमारा जल्दी सीख जाता है तो हम उसको स्पीड को बढ़ा देंगे। तो बेसिक जो है अभी मैंने अपने हिसाब से टेम्परेचर सेट कर दी है, बन का पूरा वो लगा दिया। अब यहाँ पे जो मेरे पास बन है, यहाँ पे नीचे स्टोरेज शेल्फ हो जाएगी, तो जो भी अपने स्टोरेज करना है वो अपना नीचे हम यहाँ पे स्टोर कर लेंगे। अब इसको लगाने का सिस्टम कैसे होगा, यहाँ से मैं बन लूँगा सीधा और इसको दोनों को इस साइड से मैं रख दूँगा, और बाकी काम इसका है, ये अपने आप सेक के बाहर निकाल रहे हैं। तब तक मैं क्या करूँगा, यहाँ से जो मेरी मशीन है ये ऑलरेडी ऑन है, टेम्परेचर मैंने 170 डिग्री टेम्परेचर सेट कर रखा है। इसके अंदर टाइमर भी आपको मिलता है, जो टाइम आप टाइमर भी सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से, और ऑयल वगैरह के फिल के लिए अप डाउन जो भी करना है वो आप कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे हम जो है पैटी लगा देंगे। तब तक एक पैटी हम लेते हैं और इसको डीप फ्राई कर लेंगे। तो इसको हम लोग सीधा अंदर डाल देंगे और बंद करके रखना है तो हम यहाँ से इसको बंद भी कर सकते हैं। और अगर हमें टाइम पता है कि मेरा चार से पाँच मिनट के अंदर रेडी हो जाती है तो मैं अपने यहाँ पे टाइमर भी सेट कर सकता हूँ। थर्ड, जब हमारा ये सारा कुछ रेडी हो जाएगा, जब हमारी पेटी रेडी हो जाएगी तो हम यहाँ पे इसको रख देंगे और उसके बाद यहाँ पे बन को लाएंगे और असेंबल कर लेंगे। जब तक हमारा वहाँ से बन निकल रहा है, ये हमने पहले ट्रायल के लिए चला के देखा था टेम्परेचर सेट करने के लिए, तो ये वो बन है। और हमारी पैटी भी जब तक सिक रही है, इस बेसिकली आप ये देखेंगे ये जो हाइट भी है ना इसके हिसाब से ही है, ताकि अगर हम लोग रख रहे हैं तो सीधा इसके ऊपर रख दे, तो हमारी वेस्ट से जो है वो जगह की नहीं रहेगी, बजाय कि मैं नीचे रखूँ इधर रखूँ, मैं इसको सीधा ऊपर रख के यहाँ पे अपना काम कर सकता हूँ। तक हमारा जैसे बंद हो रहा है, नीचे अपना निकलेगा, टिक्की हमारे यहाँ पे सिकी रही है, दोनों चीज़ें इकट्ठे हो ही रही है। तो क्या होगा, जैसे ये देखो ये हमारा निकल गया आ चुका, ये देखो ये बन का कलर रहने वाला। ऐसे हमारा दूसरा बन आएगा और टिक्की भी हमारी जब तक हो रही है, टिक्की को भी हमें पलटना है तो हम यहाँ से पलट सकते हैं फोक के थी। टेम्परेचर अप डाउन करना वो हम अपने आप से कर सकते हैं यहाँ पे। जैसे मैंने 170 डिग्री रखा था, मैंने इसको 180 डिग्री तक कर दिया। सेम हमारा ये दूसरा बन रेडी है, क्यों सिक के आ चुका है एकदम। तो कलर में देखेंगे एकदम दोनों जो है वो गोल्डनिश रहने वाले हैं, जैसा एक परफेक्ट बर्गर होता है उसके लिए। अब यहाँ पे हम जब तक हमारा पैटी जो है वो फ्राई हो रही है तब तक हम बाकी चीज़ें करके रख लेंगे, जैसे कि हमें जो अपनी टॉपिंग्स वगैरह लगानी है वो सारी चीज़ें हम करके रख लेंगे अपने पास से। सबसे पहले जैसे हम लोग सॉस लगाते हैं, जैसे मैं यहाँ पे चिपोटले मेयोनीज लेके आऊँ तो वो मैं लगा लूँगा।
उसके बाद हम अपना अनियंस वगैरह जो है उसको रिंग टाइप में बना लेंगे। स्प्रेड करनी है, पहले स्प्रेड कर लेना, जो मेयोनीज को हम अभी स्प्रेड नहीं कर रहा इतना। उसका जैसे टमाटो वो बाद में लग जाता है और ये अपना बाद में लगता है। और ग्रीन सॉस अपनी जो वसाबी में है वो हम लगा सकते हैं थोड़ी। और मसाले वगैरह कुछ लगाने हैं आपको अपने कुछ, तो वो भी आप लगा सकते हो। जैसे मैं लेके आया हूँ अपने हिसाब से मसाला, तो आप भी अपने हिसाब से लगा सकते हो इसको। पैटी को थोड़ा पलट लेना आराम से। एक्चुअली टेम्परेचर जो है ना बहुत ज़्यादा कम कर दिया था, 170 की जगह में 180 190 डिग्री रखना चाहिए था, मगर मैंने क्या किया थोड़ा कम कर दिया, क्योंकि एक्चुअली मैं एक पहले पैटी बना चुका था 190 डिग्री के ऊपर, तो वो थोड़ी जल्दी हो गई थी, तो मैंने इसलिए उसको जो है ना टेम्परेचर उस हिसाब से कर दिया। ये भी मैंने थोड़ा जला दिया था टेम्परेचर ज़्यादा के चक्कर में। तो ये एक बार एडजस्टमेंट करनी पड़ती है स्टार्टिंग में, थोड़ी बहुत आपको दिक्कतें आ सकती हैं, क्योंकि हमें पता नहीं होता कि हमें क्या टेम्परेचर सेट करना है। जैसे मेरे को खुद इवन मेरे को भी नहीं मालूम था कि क्या है, तो एक बार एडजस्ट करने के बाद पता चल जाता है ट्रायल करने के बाद कि क्या टेम्परेचर मेरे प्रोडक्ट के हिसाब से सही रहेगा। तो ये चीज़ हम लोग कर सकते हैं। अब जैसे पैटी है, ये देखो इसको फ्राई लगभग हो ही चुकी है, इसको हम बंद भी कर सकते हैं अपना चाहे तो, अगर उसको हम रख भी सकते हैं, वो हमारे ऊपर है, वो भी हमें करना। और यहाँ पे ये हीटर लगा हुआ है, एक हीटर का बटन है आपका, जो आपका रखने के बाद थोड़ी देर वार्म रहे हर चीज़, जैसे फ्राइज आप फ्राई कर रहे हो तो वो बेसिकली इसके लिए, और ये लाइटिंग दे रखी है ताकि आपका प्रोडक्ट आपको क्लीन दिख सके। अब जैसे मेरी पैटी हो गई है, मेरे को पता है, तो मैं यहाँ पे इसको थोड़ी देर होल्ड करूँगा। होल्ड करने का जो ऑयल है वो थोड़ा ड्रेन हो जाएगा। ड्रेन करने के बाद मेरे को क्या करना है, तो मेरे को सिर्फ यहाँ पे इसको पलट देना और फिर से मैं यहाँ पे कर दूँगा। तो जो ऑयल एक्स्ट्रा भी है ना, जैसे इसमें ड्रेन हुआ, वो यहाँ पे आ जाएगा। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, अपना प्रोडक्ट को यहाँ से लूँगा, सीधा यहाँ पे रखूँगा जो अपनी पैटी है। उसके बाद जो मेरे को टमाटो लगानी है वो मैं लगा लूँगा। और जैसे अपना जो पत पार्सले कहते हैं इसको, मैं नाम बोल रहा हूँ, पत्ता गोभी कह लो आप, जो मर्जी कह लो, मैं नाम भूल गया इसका, आइसबर्ग, तो वो अपना लगा लेंगे। और थोड़ा सा इसके अंदर भी मेयो अपना लगा लेंगे। और इसके बाद हमारा यहाँ पे बर्गर जो है वो कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। उसके बाद अपना जो इसके ऊपर रैप वगैरह लगाना है वो आप लगा सकते हैं। तो ये कंप्लीट आपका प्रोजेक्ट रेडी हो गया। हमने यहाँ से स्टार्ट किया, बर्गर को बन डाला, साथ के साथ हमने टिक्की कर दी, और यहाँ पे हमारा जो है वेस्ट ना हो ऑयल वगैरह, वो यहाँ पे ड्रेन हो जाएगा। और हमारा फाइनल प्रोडक्ट हमने यहाँ पे अपना असेंबली कर लिया। इसकी जगह आप कोल्ड मेक लाइन भी ले सकते हैं ताकि आपका जो फ्रेशनेस है वो ज़्यादा मेंटेन रहे वेजिटेबल वगैरह के अंदर।
अगर आपका बजट थोड़ा कम है तो आप थोड़ी थोड़ी देर में अपने अनियन टमाटो वगैरह वो कर सकते हैं कटिंग करके। और एक डीप फ्रीज़र तो आपको रिक्वायर होगा, जैसे कि आपको आलू पैटी वगैरह जो रखनी उसके लिए। तो अगर आपको एक बर्गर का सेटअप लगाना है, बर्गर के अंदर अपने फ्राइज़ वगैरह, नगेट्स वगैरह, कुछ और चिकन वगैरह, ये चीज़ें भी फ्राई करनी तो वो भी ले सकते हैं। और फ्राइज़ के लिए ना एक कोशिश कीजिएगा कि अलग से एक फ्राई और ले लीजिए, वो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि उसके अंदर क्या होता है, पैटी के अंदर जो क्रम वगैरह होती है वो निकलती है, तो वो क्रम जो है वो आलू के ऊपर लग जाती है जो अपने फ्राइज़ होते हैं। तो वो चीज़ को थोड़ा अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। दो सेपरेट फ्राई ले लीजिए, वो आपके लिए बेटरमेंट होगा। तो वीडियो अच्छी लगी हो, Burger Business आप करना चाहते हैं, एक Small Burger Setup मैंने आपको छः फिट के अंदर, ये छः फिट बाय दो फिट की टेबल है, उसके अंदर आपको एक कंप्लीट लाइन दिखाई है। अब इसमें आप सिंक एक लगवाना है, डीप फ्रीजर लगवाना है, या आप एक अंडर काउंटर लगवाना है, वो और पिकअप टेबल लगानी है, ये आपके ऊपर है। मैंने आपको एक मशीनरी का सेटअप आपको दिखा दिया नीचे, जिसके अंदर स्टोरेज भी आपकी आ गई, आपका इक्विपमेंट भी सारा आ गया, हमने एक बर्गर भी पूरा असेंबल करके रेडी करके दिखा दिया। तो वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching Akreeti Industries, good bye.